आप सभी को फिर से जय मसीह की, परमेश्वर का धन्यवाद हो। आज एक और दिन परमेश्वर ने दिया। आइए हम लोग दुआ के साथ शुरू करें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर धन्यवाद करते हैं जब आज के पवित्र वचन को हम सीखने के लिए जाते हैं और Spiritual Workshop में जब हम आते हैं, परमेश्वर आप हमारी मदद करें, सहायता करें और अपने अनुग्रह के द्वारा हमें सीखने के लिए मदद करें, अपनी आत्मा के द्वारा हमारी आ, मदद करें और पवित्र आत्मा को हमारा लिए वचन का शिक्षक बना के प्रभु हमारी सहायता करें ताकि आपके पवित्र वचन को सीख सकें। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से आमीन, आमीन। परमेश्वर का धन्यवाद हो। एक बार फिर से आप सब लोगों का स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे हैं पवित्र आत्मा के अभिषेक में चलना, Walking in the Anointing of Lord, anointing of Holy Spirit, पवित्र आत्मा के अभिषेक में चलना। और हमने सीखा था उसकी अभिषेक का मतलब है उसकी उपस्थिति, उसके सामर्थ्य का मतलब है उसकी उपस्थिति। अगर उसकी उपस्थिति है तो उसकी सामर्थ्य है, अगर उसकी उपस्थिति नहीं तो उसकी सामर्थ्य नहीं। यानी कि उसकी अभिषेक, उसकी अनॉइंटिंग जो है उसकी उपस्थिति में है। और मसीह के जीवन में यदि उसकी उपस्थिति नहीं है, उसकी उपस्थिति को महसूस नहीं करते, तो आप उसकी ताकत में नहीं चल सकते, आप उसकी ताकत को स्वीकार नहीं कर सकते। और आइए हम आगे बढ़ेंगे। सात रिजल्ट्स हैं आपके अनॉइंटिंग के। आपकी अनॉइंटिंग का पता कैसे लगता है और आप जब आप अभिषिक्त हो जाते हैं तो किस प्रकार से पता लगता है, क्या क्या होता है, क्या क्या रिजल्ट आते हैं जब आप अभिषेक हो जाते हैं। आइए मेरे साथ एक वचन निकालेंगे, दूसरा कुरिन्थियों की पत्री एक अध्याय और बीस वचन से लेके बाईस वचन तक हम पढ़ेंगे। क्योंकि परमेश्वर की जितनी प्रतिज्ञाएँ हैं वे सब उसी में हाँ के साथ हैं, इसलिए उसके द्वारा आमीन भी हुई कि हमारे द्वारा परमेश्वर की महिमा हो। और जो हमें तुम्हारे साथ मसीह में दृढ़ करता है और जिसने हमारा अभिषेक किया वही परमेश्वर है, जिसने हम पर छाप भी कर दी है और बयाने में आत्मा को हमारे मनों में दिया है। जिसने हमारे ऊपर छाप भी कर दी है और आत्मा बयाने में हमारे मनों में दिया है। प्रभु का धन्यवाद हो मेरे अजीजों, उसने हमारे ऊपर छाप कर दी है और अपना पवित्र आत्मा बयाने में हमारे अंदर दिया है। पिछले एपिसोड में, उससे पिछले एपिसोड में मैंने बताया था कि किस प्रकार से परमेश्वर ने आत्मा, पवित्र आत्मा बयाने के रूप में हमारे हृदयों में रखा है, हमारे अंदर रखा हुआ है, है ना। तो आइए देखिए क्या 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 कहता है।
और जो हमें तुम्हारे साथ मसीह में दृढ़ करता है, तुम्हारे साथ हमें मसीह में दृढ़ करता है, तुम्हारे साथ मसीह में हमें दृढ़ करता है। पौलुस कहता है उसी परमेश्वर में, उसी अभिषेक में, उसी के सहभागिता में बने रहें जो हमें तुम्हारे साथ मसीह में दृढ़ करता है। याद रखिए, वो स्थापित करता है। अनॉइंटिंग का, अभिषेक का जो सामर्थ का जो रिजल्ट है वो आपको स्थापित करना है। अभिषेक जब आएगा, सामर्थ जब आएगी तो आपको मसीह में स्थापित करेगा वो। अभिषेक के बिना, उसकी अनॉइंटिंग के बिना, उसकी आत्मा के बिना, उसकी उपस्थिति के बिना, उसकी सामर्थ के बिना कोई भी मसीह परमेश्वर में स्थापित नहीं होता। तो स्थापित नहीं होगा तो जड़ पकड़ने की बात तो बहुत दूर की है। इसलिए परमेश्वर के राज्य में जब आ गए तो वहाँ स्थापित भी होना जरूरी है। और कैसे स्थापित होता है? वो हमें तुम्हारे साथ मसीह में दृढ़ करता है। जिसने हमारा अभिषेक किया वही परमेश्वर है जिसने हम पर छाप भी कर दी और बयाने में आत्मा हमारे मनों में दे दिया। हम थोड़ा थोड़ा करके इनको सीखेंगे। वो स्थापित करता है, वो हमें स्थापित करता है, मसीह में स्थापित करता है, आत्मा में स्थापित करता है, स्वर्ग के राज्य में हमें स्थापित करता है, अभिषेक में हमें स्थापित करता है। अगर स्थापित नहीं हुए तो डामाडोल होंगे, गिरेंगे, पड़ेंगे, इधर भटकेंगे, उधर भटकेंगे। स्थापित करना है। पवित्र आत्मा की अनॉइंटिंग जब आपके जीवन में आती है, पवित्र आत्मा का अभिषेक जब आपके जीवन में आता है, परमेश्वर के सामर्थ्य में आप जब चलना शुरू करते हैं तो आप स्थापित भी होते हैं। वहां पे एक स्थिर आत्मा आपके अंदर आ जाता है, स्थिरता आपके अंदर आ जाती है, आपका मन इधर उधर भटकता नहीं है। आपकी आत्मा में आप भटकते नहीं हो, आपके मन में आप भटकते नहीं हो, बल्कि आप स्थापित होना शुरू कर देते हैं। आपको वचन में जड़ पकड़ना शुरू कर देते हैं, आपकी समझ में आना शुरू हो जाता है कि आखिर चल क्या रहा है आपके जीवन में। स्थापित करता है तुम्हारे साथ मसीह में, यानी कि कलीसिया को इकट्ठा करता है। पौलुस कहता है, प्रेरित पौलुस कहता है, हमें तुम्हारे साथ मसीह में दृढ़ करता है। हमें तुम्हारे साथ यानी कि एक दूसरे के साथ एक दूसरे को दृढ़ करता है। संगति होती है, फेलोशिप होती है, वो अकेला नहीं होता। फिर, फिर उसका संगति में दिल करता है, संगति में बैठता है। अभिषेक आपको संगति में लेके चलाता है। याद रखिए, जिसके जीवन में अभिषेक है उसको संगति करना पसंद करेगा, वो संगति में चलना पसंद करेगा। मसीह में अभिषेक किया है, छाप लगा दी है, आत्मा दिया है मन में रहने के लिए। हालेलुया। हमारे मनों में रहने के लिए उसने आत्मा दिया है। ये सात रिजल्ट हैं, है ना। स्थापित करता है, तुम्हारे साथ संगति करता है, मसीह में दृढ़ करता है, अभिषेक किया है उसने, छाप लगा दी है, आत्मा बयाने में दिया है, मनों में रहना चाहता है।
अब देखिए, जब आपके जीवन में अभिषेक आता है, आप अभिषेक में चलना शुरू करते हैं तो आप दृढ़ होना शुरू होते हैं। आपको स्थापित करता है परमेश्वर, तुम्हारे साथ संगति करता है परमेश्वर, मसीह में तुम मजबूत होते रहते हो, अभिषेक करता है और अभिषेक की छाप जो, छुटकारे की छाप जो है वो तुम्हारे ऊपर लग जाती है और आत्मा दिया ताकि तुम्हारे मनों में परमेश्वर रहे, यानी कि संगति करे, तुम्हारे साथ संगति करना चाहता है परमेश्वर। परमेश्वर आपके साथ संगति करना चाहता है। सामर्थ जो है वो सेवा करने के लिए है और उपस्थिति जो है वो संगति करने के लिए है। याद रखिए, सामर्थ जो है परमेश्वर की सेवा करने के लिए है और उपस्थिति जो है वो संगति करने के लिए है, उसके साथ फेलोशिप करने के लिए है। तो जब कोई विश्वासी परमेश्वर के साथ संगति करने लग जाता है तो परमेश्वर की उपस्थिति के साथ साथ उसकी पावर में चलना शुरू कर देता है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप संगति ना करें और सामर्थ आती रहे। सामर्थ तभी आएगी जब संगति होगी। संगति और सामर्थ्य ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। Power is for the service of Lord. Power जो है, सामर्थ जो है वो परमेश्वर की सेवा करने के लिए है। And presence is the, presence is for fellowship. वो फेलोशिप के लिए है। उसकी उपस्थिति जो है, परमेश्वर की PRESENCE जो आपके जीवन में है, PRESENCE जो है आपके जीवन में संगति करने के लिए है, उसकी उपस्थिति जो है संगति करने के लिए है। जब आप परमेश्वर की उपस्थिति में आने लगते हैं तो परमेश्वर के साथ आप संगति करते हैं। जैसे उत्पत्ति के पहले चैप्टरों में हम लोग पढ़ते हैं, जब आदम के साथ परमेश्वर बातें करने के लिए आता था, उनके साथ संगति करने के लिए आता था, उनके साथ संगति करने के लिए आता। परमेश्वर आपके साथ भी वही संगति करना चाहता है, एक मसीह के साथ भी संगति करना चाहता है, लेकिन अब संगति करने का तरीका अलग है। पवित्र आत्मा मदद करता है, पवित्र आत्मा का अभिषेक आपके जीवन में होता है, है ना। पवित्र आत्मा आपको उसकी संगति में ले जाता है, उसकी फेलोशिप में लेके जाता है, आपकी मदद करता है और अपनी सामर्थ्य से आपको भरता है। जो उपस्थिति है आपकी आत्मा पे प्रभाव डालता है, मनुष्य की आत्मा को प्रभावित करती है उसकी उपस्थिति, और सामर्थ्य जो है बॉडी पे प्रभाव डालती है। देखिए अभी इन दोनों बातों में बड़ा भेद है। उपस्थिति जो है वो आपकी आत्मा के लिए जरूरी है, परमेश्वर की उपस्थिति आपकी आत्मा के लिए जरूरी है, और उसकी सामर्थ्य आपके शरीर के लिए जरूरी है।
अब शरीर में आत्मा बसता है। आपकी मनुष्य की आत्मा के लिए उसकी उपस्थिति जरूरी है और मनुष्य की ह्यूमन बॉडी के लिए, मनुष्य के शरीर के लिए उसकी ताकत जरूरी है। उसकी ताकत, उसकी सामर्थ्य जो है शरीर पे प्रभाव डालती है। देखा होगा आपने, जब आप आत्मा से भरते हैं, जब आराधना में डूब जाते हैं आप, कई लोगों के शरीर में करंट जैसे लगता है, बिजली जैसे, आग जैसे, ठंडक जैसे महसूस होता है, शरीर के रोए रोए खड़े हो जाते हैं, प्रभु की उपस्थिति आपके ऊपर छा जाती है, आप प्रभु की उपस्थिति से भर जाते हैं, आपकी बॉडी इस बात का गवाह बन जाती है कि आप यहाँ परमेश्वर की उपस्थिति में हैं। परमेश्वर की उपस्थिति जो है, परमेश्वर की पावर जो है, सामर्थ्य जो है, आपकी बॉडी के ऊपर प्रभाव डालती है, आपके बाहरी शरीर के ऊपर प्रभाव डालती है। वो छू के चंगा कर देती है, वो बीमारों को शिफा दे देता है, वो अंधों की आंखें खोल देता है। ये ये स्वीकार करने की बात है। जब आप स्वीकार करते हैं तो ये आपके ह्यूमन बॉडी के ऊपर प्रभाव डालना शुरू कर देती है। उसकी उपस्थिति जो है आपकी आत्मा में महसूस होगी। आपकी आत्मा परमेश्वर की आत्मा के साथ संगति करेंगे और पवित्र आत्मा मनुष्य की आत्मा के साथ संगति करते करते उसको परमेश्वर की उपस्थिति में रखता है। परमेश्वर की उपस्थिति में उसको महसूस करवाता है कि यहाँ पे परमेश्वर की उपस्थिति है। और ये ट्रांसफर्ड होता है, ये अभिषेक जो है ट्रांसफ़र होता है एक से दूसरे पे, दूसरे से तीसरे पे। ये ख़त्म भी हो सकता है। ख़त्म कब होता है? जब मनुष्य अपने शरीर से पाप करता है, तब ये ख़त्म होना शुरू हो जाता है। इसलिए ज़रूरी है, सावधान होना ज़रूरी है। आपके आ, आ, आपको बर्तन के जैसे है। Anointing can be transfer. Anointing जो अभिषेक जो है वो ट्रांसफ़र हो सकता है, बदल सकता है वो, मतलब ट्रांसफ़र एक से दूसरे तक, दूसरे से तीसरे तक जा सकता है। और जो अभिषेक कलीसिया पे होगा वही अभिषेक पास्टर पे भी होगा। जो अभिषेक अगुवे पे होगा वो कलीसिया के ऊपर भी अभिषेक होगा। अगुआ के ऊपर जो श्राप होगा, क्रश, वो क्रश कई बार उसके साथ चलने वालों पे भी आता है, क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है जैसा याजक वैसी प्रजा। कभी कभी याजक के साथ प्रजा भी ऐसी हो जाती है। इसलिए परमेश्वर का वचन कहता है जो मसीह में जो तुम्हारे अगुए हैं उनके विश्वास का अनुकरण करो, उनके उनके चाल चलन का अनुकरण करो, उनके विश्वास का अंत देखकर, उनके चाल चलन को देखकर उनका अनुकरण करो, उनके पीछे चलो, है ना। हम बर्तन हैं, बर्तन टूट गया तो सब कुछ खत्म हो जाएगा, याद रखिए। बर्तन है, ये बर्तन परमेश्वर भरना चाहता है। और प्रभु का वचन कहता है ये धन जो है मिट्टी के बर्तनों में रखा हुआ है, मनुष्य जो है मिट्टी के बर्तन के समान है। ये अनॉइंटिंग जो आपके ऊपर रखी हुई है, ये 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 समझ लीजिए मिट्टी के बर्तनों में रखा हुआ धन है ये।
और इसे सावधानी से रखना है, वफादार रहना है। परमेश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। आप जब वफादार रहेंगे, जब आप सावधान रहेंगे, तो आप बर्तन को टूटने से बचा सकते हैं। ये बर्तन टूट भी सकता है, ये ट्रांसफ़र होता रहता है, ट्रांसफ़र होगा ये एक से दूसरे पे, दूसरे से तीसरे पे, तीसरे से चौथे पे, ये चलता रहेगा। और ऐसे करते करते ये अभिषेक पूरी कलीसिया में फैल जाता है, ये अभिषेक पूरे झुंड पे फैल जाता है, ये अभिषेक पूरी मंडली पे फैल जाता है। जो अभिषेक है ये सेवकाई से संबंधित है। अगर हम उसकी संगति में नहीं हैं, परमेश्वर इसे हमारे ऊपर बहने नहीं देता है। अगर हम सेवा में नहीं हैं तो ये सामर्थ्य को परमेश्वर हमारे ऊपर बहने नहीं देता है। सामर्थ्य बहुत से लोगों के ऊपर आती है लेकिन टिकी नहीं रहती। क्यों? क्योंकि उसके योग्य चाल चलन नहीं चलते हैं, उसके योग्य बन के नहीं रहते हैं। वो बर्तन टूटा हुआ बर्तन के जैसे है, ऊपर से आता है और नीचे से निकल जाता है या साइड में से निकल जाता है। ऐसे ऐ-, ऐसी जेब के समान है जो फटी हुई थैली है, फटी हुई नीचे से फटी हुई जेब के समान है, ऊपर से डालते रहते हैं और नीचे से निकलता रहता है, यानी कि खाली रहता है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं कलीसिया में, अभिषेक का काम चल रहा होता है, अभिषेक बह रहा होता है और वो अभिषेक से निकल के चले जाते हैं, या अभिषेक को स्वीकार करके और उसके बाद जब घर जाते हैं तो घर जाके फिर वैसे ही दुनियावी चाल चलन रखते हैं, सावधानी नहीं रखते, अपने आप को संभाल के नहीं रखते और उस अभिषेक से वंचित रह जाते हैं। वो अभिषेक उनके जीवनों से निकल जाता है, फिर खाली हो जाते हैं। बहुत से लोगों को मेरे भाई बहन, बहुत से लोगों को मैंने देखा है आराधना में अभिषेक आता है, उसकी उपस्थिति को महसूस करते हैं, लेकिन उसके बाद खाली हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि सावधान नहीं रहते, क्योंकि देखते नहीं, अपने आप को जांचते नहीं, अपने आप को परखते नहीं, सावधानी नहीं रखते। संसार में जैसे कलीसिया से, church से बाहर निकल के संसार में जाते हैं, संसार जैसे बन जाते हैं और संसार जैसा जीवन अपनाना शुरू कर देते हैं, संसार जैसी बोलचाल अपनाना शुरू कर देते हैं, संसार के पाप के कामों में सहभागी हो जाते हैं, उसी तरीके का जीवन जीना शुरू कर देते हैं। अभिषेक के अंतर्गत जीवन नहीं जीते, इसलिए वो अभिषेक उनके जीवन से हट जाता है। सावधान रहिए, ये धन मिट्टी के बर्तनों में रखा हुआ है, वो स्थापित करना चाहता है आपको, आपके ऊपर छाप लगाना चाहता है, आपको मसीह में दृढ़ करना चाहता है। बयाने में आत्मा दिया है जो आपके मन में रहना चाहता है वो, लेकिन आप उसको समझते नहीं और आप उसके अनुसार काम नहीं करते, इसलिए वो आपके जीवन से निकल जाता है और आप फिर खाली बर्तन के जैसे रह जाते हैं। इसलिए सावधान रहिए, सावधान रहने की जरूरत है यहां आपको।
ये अभिषेक जो है सेवकाई से संबंधित है। अगर आप सेवकाई नहीं करते हैं, सेवकाई की बातों में ध्यान नहीं देते हैं, प्रभु की बातों में ध्यान नहीं देते हैं, तो प्रभु आपके ऊपर बहने नहीं देता है। याद रखिए, जब लोग समर्पण करना शुरू कर देते हैं, जब लोग समर्पण करते हैं, जब लोग पश्चाताप करना शुरू कर देते हैं, जब अपना समय प्रभु को देने लग जाते हैं, जब आत्माओं का बोझ लोग लेना शुरू करते हैं, जैसे जैसे लोग आत्माओं का बोझ लेना शुरू करते हैं, परमेश्वर स्वर्ग से इस अभिषेक को आपके ऊपर बहा के ले आता है, स्वर्ग से बहा के ले आता है आपके ऊपर, और फिर आप आत्माओं को जीतते हैं। सामर्थी काम आपके द्वारा परमेश्वर करता है। आप उसकी उपस्थिति को महसूस करते हैं, आपकी आत्मा उसकी आत्मा के साथ मिल के बातें करता है, और उसका आपका मन परमेश्वर के साथ मिल के परमेश्वर जैसी बातें करना शुरू करता है। आप उसमें लीन होके रहते हैं। उसकी उपस्थिति नहीं तो अभिषेक भी नहीं, अभिषेक नहीं तो काम भी नहीं, अनॉइंटिंग भी नहीं। हम्म? सामर्थ्य जो है उसकी सेवकाई के लिए है, उपस्थिति जो है उसके साथ संगति करने के लिए। परमेश्वर चाहता है आप हर रोज परमेश्वर के साथ संगति करें। अगर एक दिन संगति छूट गया तो आपको ऐसा लगेगा जैसे पता नहीं आप कितने सालों से खाली हैं, और ऐसे लगेगा जैसे आज का दिन दिन नहीं हुआ, है ना। आज आपको संतुष्टि नहीं मिली, आज आपको संतोष नहीं मिला, आज आपको आ, आपके मन में शांति नहीं है। क्यों? क्योंकि आज मेरी संगति नहीं हुई। एक विश्वासी संगति छोड़ नहीं सकता। वो परमेश्वर के साथ संगति करेगा, वो वचन के साथ संगति करेगा, वो परमेश्वर के लोगों के साथ संगति करेगा। संगति ही आपके अभिषेक को बनाए रखती है। संगति ही परमेश्वर की उपस्थिति का एहसास करवाती रहती है आपको। और जब परमेश्वर की उपस्थिति का एहसास आपको रहता है, आप अंदर से दलेर हो जाते हैं, आपके अंदर से भय खत्म हो जाता है, आपके अंदर से डर चला जाता है, आपके अंदर से अकेलापन चला जाता है। परमेश्वर की उपस्थिति आपके लिए आनंद लेकर आती है, आपके जीवन को आनंदित कर देती है परमेश्वर की उपस्थिति, क्योंकि उसकी हजूरी में आनंद की भरपूरी है, उसकी उपस्थिति में आनंद की भरपूरी है, उसकी उपस्थिति आपको आनंदित करती है। और यही कारण है कि मसीह लोग हमेशा मुस्कुराते रहते हैं, मसीह लोग हमेशा आनंदित रहते हैं। दुखों में भी उसकी उपस्थिति को महसूस करते हैं, खुशी में भी उसकी उपस्थिति को महसूस करते हैं, हर परिस्थिति में उसकी उपस्थिति को महसूस करते हैं। और जो हर परिस्थिति में उसकी उपस्थिति को महसूस करता है वो कभी हारता नहीं है। इसलिए जीत का भी कारण है ये।
उसकी संगति आपकी जीत का कारण है, उसकी उपस्थिति आपकी सामर्थ्य का कारण है, उसकी उपस्थिति आपकी संगति का, आपके आपके साथ खुशी का, आपके साथ खुशियां बांटने का। और और ऐसा व्यक्ति जो उसकी उपस्थिति में रहता है, फिर वो चाहे खेत में जाके काम करेगा, वहां भी परमेश्वर की उपस्थिति आ जाएगी। याद है मैंने पिछले एपिसोड में आप लोगों को बताया था, सृष्टि भी परमेश्वर के पुत्रों के प्रकट होने की बाट जो रही है। सृष्टि कैसे परमेश्वर के पुत्रों की बाट, प्रकट होने की बाट जो रही है, ताकि उनकी महिमा की स्वतंत्रता को प्राप्त करे। आपकी महिमा में स्वतंत्रता, जब आप परमेश्वर की उपस्थिति में चलते हैं, परमेश्वर की उपस्थिति को आप अपने खेत में लेके जाते हैं, परमेश्वर की उपस्थिति को आप अपने ऑफिस में लेके जाते हैं, परमेश्वर की उपस्थिति को आप अपने घर में लेके जाते हैं, परमेश्वर की उपस्थिति को आप अपने कॉलेज में लेके जाते हैं, परमेश्वर की उपस्थिति को आप अपनी यूनिवर्सिटी में लेके जाते हैं, परमेश्वर की उपस्थिति को आप अपनी फैक्ट्री में लेके जाते हैं, आप अपनी worshop में लेके जाते हैं, आप अपने घर में अपने मित्रों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ लेके जाते हैं। परमेश्वर की उपस्थिति आपके ऊपर बनी रहती है और आप जिस घर में जाते हैं उस घर के लिए आप आशीष का कारण बन जाते हैं। भजन संहिता चौरासी अध्याय में परमेश्वर का वचन कहता है, वो रोने की तराई में जाके उसको सोतों का स्थान बना देते हैं। हालेलुया। आप रोने की तराई में जाके उसको सोतों का स्थान बनाने वाले लोग बन जाते हैं। कब? जब उसकी उपस्थिति, उसकी उपस्थिति में चलते हैं। उसकी उपस्थिति को टूटने मत दीजिए अपनी जिंदगी से, उसकी उपस्थिति को अपनी जिंदगी से कभी बाहर मत निकलने दीजिए, कभी बाहर मत निकलिए। अगर आप उसकी उपस्थिति से बाहर निकल गए तो परमेश्वर का वचन कहता है, जो बाड़े को तोड़ता है उसको सांप डसेगा। शैतान बाहर इंतजार कर रहा है, शैतान बाहर इंतजार करता है आपका कि आप उसकी उपस्थिति से निकलें और वो आपकी जिंदगी को बर्बाद करे। उसकी उपस्थिति, उसकी संगति, उसकी संगति करते रहिए। परमेश्वर चाहता है कि आप उसकी संगति करें। मसीह चाहता है कि आप परमेश्वर की संगति करें। पवित्र आत्मा चाहते हैं कि आप परमेश्वर की संगति करें। ये सृष्टि भी चाहती है, आपसे जुड़ी हुई हर चीज आशीषित होना चाहती है और वो चाहते हैं कि आप परमेश्वर की संगति करें, और शैतान चाहता है कि आप परमेश्वर की संगति ना करें। अब देखिए कितना बड़ा गहरा भेद छुपा हुआ है परमेश्वर की संगति में, परमेश्वर की उपस्थिति में, है ना। वचन हमें सिखाता है उसकी हजूरी में आनंद की भरपूरी है, आनंद की भरपूरी है उसकी उपस्थिति में। जब आप उसकी उपस्थिति को अपने खेत में लेके जाते हैं, खेत में काम करते हैं, जिन चीज़ों को आप, आप हाथ लगाते हैं, जिन चीज़ों में आप खे, खेत में जिन जो वस्तुओं के साथ, औजारों के साथ काम करते हैं, वो सब आशीषित हो जाते हैं।
यहां तक कि जिस रास्ते पे आप जाते हैं वो रास्ते पे भी अनॉइंटिंग आ जाती है, क्योंकि उसकी उपस्थिति में आनंद की भरपूरी है। इसलिए उसकी उपस्थिति से भरे रहिए, उसके अभिषेक से भरे रहिए। चाहे आप सफर कर रहे हो, उसके अभिषेक से भरे रहिए, उसकी उपस्थिति में बने रहिए। ऐसे बन जाइए जैसे आप उसकी उपस्थिति को लेके घूम रहे हैं। और जब आप उसकी उपस्थिति को लेके घूम रहे हैं, याद रखिए सफलता आपके लिए है, कामयाबी आपके लिए है। लोग सक्सेस होने की बात करते हैं, लोग सफलता कामयाबी पाने की बात करते हैं। मैं आपको बताता हूं, कामयाबी उसकी उपस्थिति में है। आप अपने जीवन के किसी भी काम में उसको याद करके काम करना शुरू कीजिए, फिर देखिए उसकी उपस्थिति में बने रहिए, उसकी उपस्थिति में चलते रहिए, फिर देखिए आपके जीवन में किस प्रकार से अद्भुत चमत्कार परमेश्वर करेगा। क्योंकि वो जहाँ पे उपस्थित है वहाँ पे किसी चीज़ की कमी घटी वो रहने नहीं देता, किसी चीज़ की कमी घटी वहाँ पे हो नहीं सकती, क्योंकि वहाँ पे सर्वशक्तिमान परमेश्वर उपस्थित है। याद रखिए, काना के गलील में शादी थी, शादी के समारोह में दाखरस खत्म हो गया, लेकिन परमेश्वर का वचन कहता है यीशु मसीह और उसके चेले, यीशु और उसके चेले वहाँ पे थे, उसकी माँ भी वहाँ पे थी। कमी नहीं आने दी परमेश्वर ने। वचन सुनाते सुनाते शाम हो गई, लोग पीछे हैं उसके, लोग उसके साथ सामने बैठे हुए हैं। चेले आके कहते हैं प्रभु जी इनको पास के नगर में, पास के शहर में भेज दे ताकि कुछ खाने पीने का प्रबंध कर लें। प्रभु यीशु मसीह ने कहा तुम्हारे पास क्या है? बस थोड़ी सी रोटी है, कुछ एक रोटी है, दो चार। उन रोटियों से लोगों को बिठा के खिलाना शुरू कर दिया। सात टोकरियां फिर भी बच गई। उसकी उपस्थिति, उसकी उपस्थिति जहां भी होती है बंधन तोड़ देती है। उसकी उपस्थिति जहां भी होती है अंधकार को खत्म कर देती है। मैं आपको सफलता का राज बताता हूं, सफलता में चलने वाले लोग। इसीलिए परमेश्वर का वचन हमें सिखाता है कि हम तो जयवंत से बढ़कर जीवन में चलने वाले लोग हैं। जयवंत से भी बढ़कर जीवन में चलने वाले लोग आप तब होते हैं जब आप परमेश्वर की उपस्थिति में चलते हैं और परमेश्वर की उपस्थिति को धारण करके चलते हैं। मेरे भाई बहन, जब आप परमेश्वर की उपस्थिति को धारण करके चलते हैं, शैतान डरता है, शैतान कांपता है, शैतान रोता है, बंधन टूटते हैं, बेड़ियां टूट जाती हैं, अंधकार खत्म होता है। और उसकी उपस्थिति कहां पे होती है? जहां पे उसके नाम में इकट्ठे होते हैं, जहां पे उसकी आराधना स्तुति करते हैं। याद रखिए, दो लोगों को जेल में बंद कर दिया गया, जेल में आराधना स्तुति करना शुरू कर दिया, जेल में भूकंप आ गया, बेड़ियां टूट गई, जेल के दरवाजे टूट गए और लोग आजाद हो गए, भागने लगे इधर उधर, भूकंप आ गया। उसकी उपस्थिति जहां भी होती है भूकंप आ जाता है। उसकी उपस्थिति जहां भी होती है वहां पे चमत्कार होते हैं। उसकी हजूरी जहां पे होती है वहां पे आनंद ही आनंद होता है। वहां पे गम का कोई नाम नहीं है, वहां पे उदासी की कोई जगह नहीं है, वहां पे बीमारी की कोई जगह नहीं है।
बहुत से लोग उसकी उपस्थिति को समझ नहीं पाते। उसकी उपस्थिति आपकी आत्मा पे प्रभाव डालती है, आपके शरीर पे प्रभाव डालती है। उसकी सामर्थ्य आपकी बॉडी पे और उसकी उपस्थिति आपकी आत्मा पे प्रभाव डालता है। बिना उसकी उपस्थिति के सामर्थ्य नहीं आ सकती, बिना उसकी उपस्थिति के सामर्थ्य नहीं आ सकती। हाँ, उसकी उपस्थिति सामर्थ्य के बिना नहीं आ सकती। उसकी उपस्थिति आएगी तो खाली उपस्थिति नहीं आएगी, सामर्थ्य आएगी। सामर्थ्य अकेला नहीं आ सकता। सामर्थ्य को प्राप्त करने के लिए उसकी उपस्थिति में बैठना पड़ता है। इसलिए उसकी उपस्थिति में बैठने के लिए तैयार हो जाइए। उसकी उपस्थिति में बैठने की कोशिश कीजिए। उसकी उपस्थिति में कैसे बैठेंगे? बहुत से लोग मैं देख रहा हूं, ऐसे लोग हैं जो उसकी उपस्थिति को महसूस करते थे लेकिन आजकल वो नहीं है। तो कैसे शुरू करें? इसका मतलब यह है कि उसकी उपस्थिति की आग बुझ चुकी है, और जब आग बुझ चुकी है तो उसे दोबारा से कैसे चालू किया जाए, दोबारा से कैसे उसे ज्वलनशील बनाया जाए? हाँ, जब आग बुझ जाती है तो राख आती है ऊपर, और राख इस बात का प्रमाण है कि यहां पे कभी आग हुआ करती थी। हो सकता है आपके जीवन में ऐसा हो गया हो, आप उसकी उपस्थिति को महसूस नहीं कर पा रहे, आप उसकी उपस्थिति को समझ नहीं पा रहे, आप उसकी उपस्थिति में चल नहीं पा रहे। मैं आपको वापस लेके जाना चाहता हूं, कैसे आप उसकी उपस्थिति में आएंगे। पहले जो लोगों ने उपस्थिति को स्वीकार किया था, पहले जो लोग उपस्थिति को महसूस कर चुके हैं, उन्हीं गीतों को, उन्हीं हालातों को कोशिश कीजिए, हो सके तो उसी जगह में जाइए, उन्हीं दोस्तों के साथ मिलिए, उसी संगति में बैठ के आराधना करना शुरू कीजिए, उसी जगह में बैठिए, उन्हीं गीतों को गाना शुरू कीजिए, जो भी संभव है वही करना शुरू कीजिए, उन्हीं गीतों को गाना शुरू कीजिए जो गीत गाते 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 आप उसकी उपस्थिति से भर जाते थे। उन्हीं शब्दों को बोलना शुरू कीजिए, उन्हीं गीतों को गुनगुनाना शुरू कीजिए। और जैसे आप करना शुरू करेंगे, धीरे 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 आप उसकी उपस्थिति से भरते जाएंगे। आप उसकी उपस्थिति को महसूस करना शुरू करेंगे, धीरे धीरे वो बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, और आप भी बढ़ते जाइए, बढ़ते जाइए। कम मत होने दीजिए इसे। अगर एक बार ये कम हो गया तो बुझ जाएगा, और बुझ गया तो राख आ जाएगी।
राख आ गया तो इसका बात का सबूत ये है कि आग बुझ चुकी है, अब यहाँ पे कुछ नहीं है। इसे दोबारा से शुरू कीजिए। पवित्र आत्मा की आंधी चलने दीजिए अपने अंदर। अपने आप को डुबो के रखिए उसकी आराधना में। अपने आप को सावधान बना के रखिए, उन बातों से पश्चाताप कीजिए जो आपको उस अभिषेक से बाहर ले जाती हैं। उन बातों को अपने हृदय से निकाल दीजिए जो जो बातें आपको उसकी उपस्थिति से बाहर ले जाती हैं। याद कर लीजिए, ऐसी ऐसी बातों को, ऐसे ऐसे कामों को नोट करना शुरू कर दीजिए। अपनी डायरी में नोट करना शुरू कीजिए, अपनी दीवार पे लिखना शुरू कीजिए कि मुझे ये काम नहीं करना, ये काम नहीं करना, ये काम नहीं करना, ऐसा काम नहीं करना, ऐसा काम नहीं करना, जो मुझे प्रभु की उपस्थिति से बाहर लेकर जाए, मुझे उन कामों से कोई रिश्ता नहीं, उनसे अपना रिश्ता तोड़ लीजिए। ऐसे दोस्तों को छोड़ दीजिए जो आपको प्रभु की उपस्थिति से बाहर निकाल के ले जाते हैं। ऐसी संगति को छोड़ दीजिए जो आपको प्रभु की उपस्थिति से बाहर निकाल के ले जाती है। यह खतरनाक हो सकता है आपके साथ, आपके लिए बेहद खतरनाक हो सकता है। ऐसे दोस्तों की संगति, ऐसे लोगों की संगति, ऐसे मित्रों की संगति जो आपको परमेश्वर के अभिषेक से, उसकी उपस्थिति से बाहर ले जाती है। छोड़ दीजिए इन बातों को, छोड़ दीजिए ऐसे दोस्तों को जो आपको प्रभु से ज्यादा लगाव रखने से दूर करते हैं, जो प्रभु की उपस्थिति से आपको बाहर ले जाते हैं। याद रखिए, प्रभु है तो आपकी जिंदगी है, प्रभु है तो आपकी जीत है, प्रभु की उपस्थिति है तो आपकी सामर्थ है, प्रभु की उपस्थिति है तो आपको आनंद है, प्रभु की उपस्थिति है तो आप निसं-, निसंकोच रहेंगे, प्रभु की उपस्थिति है तो आप निश्चिंत रहेंगे, प्रभु की उपस्थिति तो बिना डर और बिना खौफ के रहेंगे, प्रभु की उपस्थिति है तो आपके बिगड़े हुए काम बनते रहेंगे। प्रभु की उपस्थिति नहीं तो सामर्थ्य भी नहीं। मेरे भाई बहन, सोच क्या रहे हो? छोड़ दीजिए उन पुरानी बातों को, घुटने टेकिए, प्रभु से कहिए, प्रभु मुझे आपकी उपस्थिति ज़्यादा प्यारी है, आपकी उपस्थिति ही मेरे जीवन का आधार बनाना चाहता हूं। प्रभु आपकी उपस्थिति ही मुझे चाहिए। आज समर्पण करना शुरू कीजिए उसके सामने। मेरे भाई बहन, उसकी उपस्थिति के बिना जीना मुश्किल है। एक पल भी आप आत्मिक जीवन जी नहीं पाएंगे अगर उसकी उपस्थिति आपकी जिंदगी में नहीं है। दुनिया से बाहर निकल कर आ जाइए, ऐसी संगति से बाहर निकल कर आ जाइए जो आपको उसकी उपस्थिति से बाहर ले जाती है। देर ना करें, सोच विचार ना करें, ऐसी संगति से बाहर निकल कर आएं जो उसकी उपस्थिति से आपको ले जाती है दूर। आप खुद उससे दूर हो जाएं।
ऐसे दोस्तों को छोड़ दीजिए, ऐसी जगह से हट जाइए जो आपको प्रभु की उपस्थिति से दूर ले जाए। याद रखिए, ये आपके जीवन के लिए खतरनाक है, ये आपके जीवन को खत्म करना चाहता है, बर्बाद करना चाहता है, इसलिए आपको परमेश्वर की उपस्थिति से दूर लेके जाता है। परमेश्वर की उपस्थिति में बने रहिए, बने रहिए परमेश्वर की उपस्थिति में। ओ रब्बा शाखा रब्बा लाखा तेरे बे, मैं अभी परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस कर रहा हूं। मेरे साथ जो आप जुड़े हुए हैं, जो आप देख रहे हैं, मैं परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस कर रहा हूं। वहां पे आप घुटने टेक दीजिए, घुटनों पे आ जाइए। आप प्रभु से कहें, प्रभु आपकी उपस्थिति, आपकी हजूरी, आपकी उपस्थिति चाहिए मुझे। मैं ऐसी बातों से तौबा करता हूं जो मुझे आपकी उपस्थिति से बाहर ले जाती हैं। ऐसी बातों को छोड़ना चाहता हूं जो आपकी उपस्थिति से मुझे बाहर ले जाती हैं। प्रभु मुझे दुनिया की बातें नहीं चाहिए, मुझे आपकी उपस्थिति चाहिए। मेरे भाई बहन, उसकी उपस्थिति में उसकी सामर्थ है, उसकी उपस्थिति में आनंद की भरपूरी है, उसकी उपस्थिति में जिंदगी की भरपूरी है, उसकी उपस्थिति में changai है, उसकी उपस्थिति में सामर्थ है। और वो सामर्थ आपके जीवन को नया कर देती है, भर देती है आपके जीवन को। ओ रबा शाखा रबा, धन्यवाद प्रभु यीशु, धन्यवाद मेरे परमेश्वर। धन्यवाद करता हूं इन भाई बहनों के लिए जो अभी आपकी उपस्थिति को महसूस कर रहे हैं, जो ऐसी बातों से पश्चाताप कर रहे हैं जो आपकी संगति से बाहर ले जाती हैं। परमेश्वर इनकी जिंदगी को आनंद से भर दीजिए, अभिषेक कर दीजिए, सामर्थ्य से भर दीजिए, नया कीजिए मेरे परमेश्वर, ताकि आपकी उपस्थिति में बढ़ते जाएं, आपकी उपस्थिति में बढ़ते जाएं। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह के नाम से, आमीन। बने रहिए, उसकी उपस्थिति को महसूस करते रहिए, उसकी उपस्थिति से बाहर मत जाइए कभी भी। याद रखिए, उसकी उपस्थिति से बाहर चले गए तो आपकी ज़िंदगी को बर्बाद कर देगा। उसकी उपस्थिति से बाहर निकलना यानी कि शैतान को इनवाइट करना अपनी ज़िंदगी में। बने रहिए, परमेश्वर आपको ऊंचा उठाएगा।
परमेश्वर आपको बड़ी बरकत देगा। उसकी उपस्थिति को महसूस कीजिए, अपने घर में उसकी उपस्थिति को महसूस कीजिए, अपने ऑफिस में उसकी उपस्थिति में रहिए, अपने खेत में उसकी उपस्थिति में रहिए। आप खेत में काम करेंगे उसकी उपस्थिति में होकर तो खेत के श्राप टूट जाएंगे। दिन कुछ लोग आए और काम शुरू हो गया। घर के लोग बताते हैं हमें खुद मालूम नहीं है। ऐसे अद्भुत काम होते हैं। वो लोग बताते हैं 20 साल से हमने घर बनाया लेकिन कभी इस घर पे एक ईंट लगाने को दिल नहीं किया, और अब इतना शानदार घर बन गया। याद रखिए, उसकी उपस्थिति आपकी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। उसकी उपस्थिति आपकी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। आपको कामयाब होना तो उसकी उपस्थिति ज़रूरी है, आपको आगे बढ़ना तो उसकी उपस्थिति ज़रूरी है। उसकी उपस्थिति में बने रहिए, उसे कभी खोने मत दीजिए अपनी ज़िंदगी से। प्रभु यीशु मसीह ने कहा, अगर मनुष्य सारी जगत को प्राप्त कर ले और बाद में अपनी आत्मा का हानि उठाए तो क्या लाभ, अपने प्राण की हानि उठाए तो क्या लाभ, नरक में जाए तो क्या लाभ। छोड़ दीजिए ऐसी संगतियों को, ऐसी कमाइयों को छोड़ दीजिए, ऐसी बातों को छोड़ दीजिए, ऐसे लोगों को छोड़ दीजिए जो आपको प्रभु की उपस्थिति से बाहर करते हो। बने रहिए प्रभु की उपस्थिति में। सफ़र करते भी प्रभु की उपस्थिति में, मैं गाड़ी चलाते समय भी प्रभु की उपस्थिति को महसूस करता हूँ। परमेश्वर की उपस्थिति आपके जीवन के लिए ज़रूरी है मेरे भाई बहन। परमेश्वर की उपस्थिति से बढ़ते जाइए। प्रभु आप सब लोगों को आशीष दे। हमारे साथ जुड़े रहिए। लाइव प्रोग्राम हर रोज़ रात्रि साढ़े नौ बजे से दस बजे तक spiritual workshop, spiritual workshop में आप जुड़िए हमारे साथ। आप फ़ोन लाइन पे भी जुड़ सकते हैं, आप हमारे यूट्यूब चैनल पे भी जुड़ सकते हैं। Spiritual workshop में जैसे आप आएंगे वैसे ही आप अपने आप को नयापन महसूस करेंगे। प्लीज़ अपने कमेंट में ज़रूर लिखिए परमेश्वर ने किस तरीके से आपसे बात किया। हम चाहते हैं ये, ये worshop चलती रहे और worshop में बहुतों की रिपेयर होती रहे। परमेश्वर आप सब लोगों को आशीष दे। कृपया अपने व्यूज़ हमें ज़रूर बताएं। परमेश्वर आपको आशीष दे। इस चैनल को और शेयर करें, इस प्रोग्राम को शेयर करें ताकि और भाई बहनों को आशीष मिले। सबको जय मसीह की। प्रभु सबको।